नमस्कार, आपका स्वागत है अर्चना हिडन रेसिपी में। तो ठेले से भी अच्छी चाट आज हम घर पे ही बनाएँगे। तो Ragda Tikki chaat बना रहे हैं। तो एक छोले से हम लोग 10 से 12 तरह के चाट बना सकते हैं। तो चलिए पहले टिक्किया को रगड़ा में डाल दिए। इसको हम लोग वाइट मटर बोलते हैं और दही, साथ में भुनी हुई जीरा, धनिया, कुटी हुई मिर्च और काला नमक डाल के इस तरह से, और कितना चटपटा चटाकेदार बन के तैयार हुई है। और इमली की चटनी मीठी वाली जो होली में बनी थी वही चटनी चल रही है दोस्तों। और ऊपर से बीट और प्याज, थोड़े से टमाटर, जिनको टमाटर पसंद है वह टमाटर सर्व करेंगे। और थोड़ी सी सेब बारीक वाली हम लोग बुरक देंगे तो बन के तैयार हो गई। ठेले से भी अच्छी बन के तैयार हुई थी दोस्तों। तो अभी बनाना बहुत आसान है। तो ये कप मटर ले लिए हैं, तो वाइट वाला मटर है, रात भर सोक करने के लिए रख दिए थे। ये तो 250 ग्राम मटर है। ये मटर वाली चाट सबको पसंद है दोस्तों, सबको। और इसी के साथ पाँच से छः आलू ले लिए हैं, तो इसी में हम लोग डाल के उबाल लेंगे तो हम लोग की टिक्किया भी बन के तैयार हो जाएगी हमारी टिक्किया भी। साथ में नमक और हल्दी और पानी, तो पानी हम लोग एक इंची ऊपर ही रखेंगे ताकि अच्छे से मटर सीज जाए। तो दो तीन सीटी हम लोग लगाएँगे और इसको एक सीटी तेज़ से डाले थे और तीन सीटी कम में, तो आराम से बन के तैयार हो जाती है। शायद ही ऐसा कोई होगा जिसको चाट खाना पसंद नहीं। चाट का नाम लेती ही मुंह में पानी आ जाता है, भूख मरी हो तो जाग जाती है। तो इस तरह से तो एक ही बार में मेरा दोनों काम हो गया, आलू भी उबल गई और ये बटाना भी अच्छे से सीज के तैयार हो गई है। तो सारे आलू निकाल दिए, एक आलू को इसी में अच्छे से मैश कर देंगे ताकि रगड़ा अच्छे से गाढ़ी हो जाए, थोड़ी सी गाढ़ी हो जाएगी। और आलू को अभी गर्मा गर्म ही अच्छे से मैश कर देंगे इस तरह से और ठंडी होने के लिए रख देंगे। साथ में नमक भी ऐड कर दिए हैं। जब ठंडी हो गई है तो ही हम लोग कॉर्न स्टार्च डालेंगे, नहीं तो ये लसलसी सी हो जाएगी। तीन चम्मच हम कॉर्न स्टार्च इसमें डाल दिए हैं इस तरह से। इसको कॉर्न स्टार्च ही डालें, अगर नहीं है तो आप मैदा भी डाल के बना सकते हैं दोस्तों। तो इसमें ज़्यादा लगता नहीं है। तो ये देखिए एकदम ड्राई हो गई, दो से तीन चम्मच में ही ड्राई हो जाती है, इसलिए आलू को ठंडा करके ही डालें इस तरह से। और टिक्किया में सिर्फ नमक और कुछ भी नहीं डाला हुआ है, कॉर्न स्टार्च इसी सादी टिक्किया ही रहती है तो टेस्ट बहुत अच्छे, मतलब अच्छे से निखर के आता है। तो इस तरह से सारी टिक्किया मैं बना लूँगी। अगर आप मेरे वीडियो से ज़रा से भी कनेक्ट कर पाते हैं, अर्चना हिडन रेसिपी को आपकी सपोर्ट की बेहद ज़रूरत है। कहीं से वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक करें और वीडियो पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो एक चमचा तेल ली हूँ, उसी में जीरा का फ़ोरन, ये कुटी हुई अदरक, हरी मिर्च दो हरी मिर्च और कुटी हुई अदरक डाले हैं, इसमें लहसुन वगैरह नहीं डाले हैं। और दो चमचा ही प्याज, कटी हुई प्याज, इसमें ज़्यादा मसालों की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती है। तो बेहद कम मसालों से और कम तेल से ये बन के तैयार होती है। और गर्मियों में अब खाते खाते बोर हो गए हैं खाना वगैरह तो इस तरह से बना के खा सकते हैं। और एक ही चमचा मैं कटी हुई टमाटर ली हूँ तो ज़्यादा टमाटर भी हम लोग नहीं डालेंगे तो सिर्फ़ टमाटर का ही टेस्ट आएगा। तो बहुत लेस मसालों के साथ बनती है, क्योंकि ऊपर से ड्राई मसाला ही पड़ता है इस तरह से। और एक कप मटर से कम से कम आठ से नौ लोग आराम से खा सकते हैं चाट, बहुत ज़्यादा बन के तैयार हो जाती है। इसमें काला नमक इस तरह से तो काला नमक का टेस्ट इसमें बहुत ही अच्छा आता है तो ज़रूर डालेंगे। आई भुनी हुई मतलब जीरा, धनिया, सौंफ वगैरह जो है तो भून के डाला हुआ है, साथ में गरम मसाला भून के कूट दिए हैं। साथ में अलग से एक चमचा, डेढ़ चमचा जीरा का पाउडर डाले हैं दोस्तों, वो रेसिपी मेरे यूट्यूब पे ऑलरेडी डाली हुई है। तो इसमें चाट में ज़रूर पड़ती है और ये इमली का पानी तो मैं अच्छे से छान के ली हूँ। इमली को फुला के अच्छे से छान के लिए छान के ही ले, नहीं तो चाट का मज़ा किरकिरा कर देगा, मुँह में किरकिरी आएगी तो। इसका नमक इस वक्त टेस्ट कर लेंगे। तो अगर नमक आगे पीछे होगा तो डाल के एडजस्ट कर ले। तो नमक थोड़ी सी कम लग रही थी, क्योंकि चाट चट, चटाकेदार चटपटी ही लगे तो ही अच्छी लगती है खाने में। तो इमली का पानी डालने से थोड़ी सी नमक कम हो गई थी। अब इस स्टेज पर हम बंद कर देंगे और टिकिया की तैयारी शुरू कर देंगे। तो दो चमचा हम तेल डाले हैं तो ये मेरी पुरानी तवा है दोस्तों, जो बीच से गड्ढा जैसी हो गई है। तो इस पर अच्छे से टिकिया मतलब तल जाती है, सिकती है। ज़्यादा तेल है नहीं, आलू तेल ज़्यादा एब्जॉर्ब नहीं करती, पर इस पर टिकिया बहुत ही अच्छे से बनती है। तो इस तरह से अलट पलट करके टिकिया को बहुत अच्छे से खर कर देंगे और छोलनी से दबाते हुए डबल इसको क्रिस्प करेंगे। तो बन के टिकिया हमारी तैयार हो गई है। चाट में धनिया की पत्तियाँ कुछ काट के मैं डाल दी हूँ। पर दोस्तों वीडियो से कनेक्ट कर पा, कर पाते हैं तो अपना सपोर्ट ज़रूर कीजिए। बेल आइकन पे क्लिक करके ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि जब भी वीडियो अपलोड करूँ वो आप तक पहुँचे। कहीं से वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक तो बनता है, वीडियो पर नया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो दही में पानी बिल्कुल भी ना फेंटे दोस्तों। और तो दही में एक चमचा चीनी डाल के मैं फेंट ली हूँ और इस तरह से इमली का पानी, इमली का चटनी और थोड़ी सी भुनी हुई जीरा का पाउडर, कुटी हुई धनिया और कुटी हुई मिर्च और काला नमक से इस तरह से बुरक देंगे। जैसे ठेले वाले भैया करते हैं तो चटाकेदार हो जाती है और इसमें बीट का ये जो लच्छा रहता है बहुत बहुत ही अच्छा टेस्ट देता है तो ज़रूर ज़रूर डालिए। तो इस तरह से डाल के अगर आपको पसंद है तो ही डालें। और साथ में ये कटी हुई बारीक प्याज, बहुत को प्याज नहीं खाता है तो आप नहीं भी डाल सकते हैं इस तरह से।
और साथ में मिही वाला सेव जो होता है नायलन से उसको डालें तो इससे चाट का टेस्ट एकदम चटपटा और चटाकेदार हो जाती है। जिनको भूख नहीं भी लगी हो उनको भी भूख जाग जाएगी। इसकी महक इतनी खुशबू अच्छी आती है। तो ये ऑल टाइम सबकी फेवरेट है। तो सबका अपना अपना तरीका होता है बनाने का। तो ये मैं दूसरी तरीके से बता रही हूँ। ये अभी एक टिक्की वाली चाट तो किसी को एक टिक्की पसंद है, किसी को दो टिक्की पसंद है, किसी को टमाटर डाला हुआ, किसी को नहीं डाला हुआ, दही डाला हुआ। आप, आपके फैमिली में जिसको जैसे पसंद है वैसे डालें। और दही में बिल्कुल भी पानी ना डालें दोस्तों, एकदम गाढ़ी दही रहने दे। एकदम गर्मा गर्म टिक्की उतारे और छोला में डाले, गर्मा गर्म ही चाट को सर्व करें। इस तरह से काला नमक, जीरा और कुटी हुई धनिया मिर्च इस तरह से डालें और इमली की चटनी ऊपर से। आप चाहें तो हरी चटनी भी डाल सकते हैं, मेरे पास है नहीं इसलिए मैं नहीं डाली हूँ। और इस तरह से ये बीटरूट का लच्छा डाल दें और साथ में प्याज। इसमें धनिया की पत्तियाँ का टेस्ट बहुत अच्छा आता है तो आप ज़रूर डालें। तो इस तरह से टमाटर, कटी हुई टमाटर, जिनको टमाटर पसंद है उनको टमाटर दे देंगे। तो हस्बैंड को टमाटर बहुत पसंद है तो ऊपर से डाल के मैं दे दी हूँ, साथ में सेव रख के। तो इस तरह से बहुत आसानी से बन के तैयार हो जाती है दोस्तों। अगर वीडियो कहीं से भी अच्छी लगी हो तो एक लाइक करें, वीडियो पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अपना ढेर सारा ख्याल रखें, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.